Hi everyone, welcome to my channel. मैं हूं सना और आज मैं आपके साथ chicken Curry की रेसिपी शेयर कर रही हूं, बहुत ही इजी, बहुत ही सिंपल वे में। तो सबसे पहले कढ़ाई में मैंने ऑयल गरम करने के लिए रखा है। दो बड़े चम्मच के बराबर मैंने ऑयल ले लिया है, दो सर्विंग स्पून। और यहाँ पे कुछ साबुत गरम मसाले हैं जिसमें दो लौंग, तीन लौंग है, दो हरी इलायची है, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का है और थोड़े से काली मिर्च है, चार पांच दाने। तो ये मैंने डाल दिया। एक छोटी चम्मच जीरा ऐड करेंगे। इन सारी मसालों को थोड़ा सा चटकने देंगे, इनका फ्लेवर ऑयल में आने देंगे। उसके बाद हम यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज ले रहे हैं जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है, वो इसके अंदर ऐड कर दूँगी मैं। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। यहाँ पर हो गई है गोल्डन ब्राउन। अब इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच भर के अदरक और लहसुन का पेस्ट। मैं यहाँ पर हाफ़ के जी चिकन की chicken Curry बना रही हूँ तो उसके हिसाब से मसाले हैं। लहसुन के पेस्ट को भी हम एक से दो मिनट भून लेंगे जिससे इसका कच्चापन निकल जाए, कच्चेपन की जो महक होती है वो निकल जाएगी। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चिकन। वॉश करके स्ट्रेनर में रख दीजिए जिससे इसका पानी निकल जाए, जो एक्सेस पानी होता है वो इसका निकल जाएगा। और उसके बाद आप इसे ऐड कर लीजिए। तो यहाँ पर हाफ़ के जी चिकन लिया है, इसको अच्छी तरीके से भून लेते हैं। दो से तीन मिनट हम इसे मीडियम हाई फ्लेम करके अच्छी तरीके से भूनेंगे। जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता तब तक हम इसे भूनेंगे। हमारा चिकन अच्छे से फ्राई हो गया है। हमने इसे तीन चार मिनट के लिए अच्छी तरीके से भून लिया था। अब यहाँ पर दो मैंने टमाटर लिए थे मीडियम इसके, उसको मैंने मिक्सी में चला लिया है, पेस्ट बना लिया है उसका मैंने। और यहाँ पर टमाटर की पेस्ट ऐड कर देंगे। दो टमाटर की पेस्ट है ये। टमाटर की पेस्ट को भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे तीन से चार मिनट अच्छी तरीके से भूनेंगे जिससे टमाटर का पेस्ट अच्छी तरीके से भून के तैयार हो जाए। इसी के साथ हम मसाले भी ऐड कर लेंगे जिससे हमारे मसाले भी भुन जाएंगे और हमारा जो टमाटर है, टमाटर का पेस्ट था वो भी अच्छी तरीके से भुन के तैयार होगा। तो यहाँ पे हम मसाले ऐड कर लेंगे। लाल मिर्च का पाउडर तीखी वाली, आधा छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास हो तो ऐड करें, नहीं तो स्किप कर दें। धनिया पाउडर आधा छोटी चम्मच जीरे का पाउडर ऐड करेंगे और नमक ऐड कर लेंगे टेस्ट के हिसाब से। एक छोटी चम्मच भर के नमक ऐड कर रही हूँ मैं। तो इन सारे मसालों को अच्छी तरीके से भूनना है। तो अब इसको चलाते हुए भून लेंगे हम तीन से चार मिनट। हमने इसमें टमाटर भी ऐड कर लिए हैं तो टमाटर को भी भूनना है और मसालों को भी भून रहा है। तो तीन से चार मिनट लग जाएंगे सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से पकने में। तो देखिए टमाटर की पेस्ट और मसाले बहुत अच्छे से भुन गए हैं। मसाले से ऑयल सेपरेट होने लगा है। बस इसी स्टेज पे हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो एक गिलास भर के मैं पानी ऐड कर रही हूँ इसमें।
पर chicken Curry बना रहे हैं तो करी भी इसमें होनी चाहिए और हमारा चिकन भी इसमें गल जाना चाहिए। तो इतना पानी इसमें ऐड करेंगे हम। अब इसको ढक करके हम पकने देंगे। तकरीबन 10 मिनट के लिए हम इसे पका लेंगे। इसे 10 मिनट पका लेंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और थोड़ा सा हम इसमें गरम मसाला पाउडर डाल देंगे वन फोर टी स्पून। ये हमारी chicken Curry रेडी है। Chicken Curry को रोटी राइस के साथ सर्व करें, बहुत ही मज़े की ये chicken Curry बनती है। तो बहुत ही इजी सी, बहुत ही सिंपल सी ये chicken Curry है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। And thanks for watching this video.